नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। 28 जुलाई का दिन है और उम्मीद करता हूं आप सब बहुत शानदार है। आज का जो daily dose of current affair है वो यहाँ पे शुरू हो चुका है और I am sure you all are very much excited for this session as well, जैसे कि आप हर सेशन के लिए बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं। मेक श्योर आप इस सेशन को भी अपनी हमेशा की तरह लाइक वीडियोस में जरूर ऐड कर ले। Do share the session with all your friends और Akash Randev Testbook जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज्वाइन करें ताकि जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स हैं वो आपको यहां पर रेगुलर बेसिस पे मिल पाए, प्रॉपर तरीके से यहां पर मिल पाए सब लोगों को। I hope आप सब जानते हैं कि अब जो मैराथन है वो शुरू हो चुकी है। कल मैंने एक ज्योग्राफी की मैराथन ली थी, बहुत शानदार, और आज मैं मैराथन जो लेने वाला हूं 7 बजे वो होने वाली है इकोनॉमी की मैराथन। तो ये आप याद रखिएगा, very very important this is. CAPF assistant commandant में इकोनॉमिक्स की जो मैराथन है that is what we are going to be doing, so of course that is very much important, ये आप ध्यान रखिएगा। एनीवेज, uh, आपको तो ये बात पता ही है कि मैराथन्स कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, वो तो मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है। एनीवेज, uh, मैं जो मैराथन का लिंक है ना वो नीचे पिन कर दूंगा कमेंट सेक्शन में, तो आप एक बार देख लीजिएगा। पिन कमेंट जो सबसे ऊपर होगा वो इस मैराथन का लिंक होगा, तो आपको आराम से मिल जाएगा। गेटिंग it? शाम को 7 बजे होगी लाइव, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एनीवेज, कल मैंने कुछ क्वेश्चंस पूछे थे आपसे। क्वेश्चन था सिंपल था, एक तो था भाई यूनिडो के हेडक्वार्टर जो कि वियाना में है और नकोजी अवेलिया कहाँ से, नाइजीरिया से लेनी है। तो मैं देख पा रहा हूँ कि काफी स्टूडेंट्स ने सही जवाब दिया है, जैसे we got काजल केश कांति। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ना ये कैमरा एंगल सेट कर देता हूँ because I think it's not very much visible. Okay, now that's better. Kajal Kesh Kanti ने सही जवाब दिया, इताची ऑफ है, Uday, Deepa, Radha, then we got Damini, clear, Aryan है, Srishti, Nishant, Vaibhav, Gora, and then we have got of course Harsh है, गिरधारी, पंकज, प्रिंस, पंकज है, Parsanjeet, Noteworthy, user, Divyank, Anita and Juhi. You have all done a great job, शाबाश। मैं देख पा रहा हूँ आप सब रेगुलरली आ रहे हो इस सेशन में, ना सिर्फ रेगुलरली आ रहे हो, आप पार्टिसिपेट कर रहे हो बहुत बढ़िया से, सारी चीजें जो हैं वो हमें देखने को, that's good. तो आज का ये जो ब्रीफ सेशन है इसकी शुरुआत करते हैं। नाउ uh, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज क्योंकि 28 जुलाई का दिन है, तो 28 जुलाई को एक दिन होता है बहुत special, that is world nature conservation day. कहते हैं ना, nature is a painting for us, day after day picture of infinite beauty, only if we have eyes to see them. John Ruskin ने ये बात बोली थी। But anyways, what is more important is कि वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे आज है। इसका थीम आज से जितना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, आपको बस ये अगर पता है कि आज ये है तो that is absolutely fine, got it.
On top of that MeitY की हम लोग बात करते हैं तो उन्होंने सेमीकंडक्टर इंडिया ऑर्गेनाइज करवानी है because it will catalyse semiconductor ecosystem in India. Gandhinagar Gujarat में हो रहा है, आज भी होगा, कल भी होगा, परसों भी होगा, तो इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपको याद हो कि भाई इंडिया के सेमीकंडक्टर मिशन में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएगी सेमीकंडक्टर 2023। एक कॉन्फ्रेंस है एक तरह की, इसको थोड़ा सा आप अंडरस्टैंड करिएगा, इसको थोड़ा सा एनालाइज करिएगा, very much important this is going to be clear. अब एक कंट्री है वो बहुत ज्यादा न्यूज में है, उसके ऊपर मैं थोड़ी सी चर्चा करना चाहूंगा। I I make sure कि मैं आपको वो जो कंसेप्ट है वो समझा पाऊं, वो क्या है वो देखते हैं। Cambodia, when we talk about the Cambodia, वहां के प्राइम मिनिस्टर रहे हुन सेन। ये Hun Sen is the prime minister और वो कब से हैं? 1998 ऑनवर्ड्स वही थे, ठीक है। तो आप ही मान के चलें 25 साल हो चुके हैं, फॉर the last 25 years से यही प्राइम मिनिस्टर थे। अब इनका प्राइम मिनिस्टर होना गलत क्यों है? मतलब जो लोग ऐसा बताते हैं कि इन्होंने ऑपोजिशन को खत्म कर दिया, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन खत्म कर दी, यहाँ पे पूरा का पूरा किंगडम ऑफ कंबोडिया जो है वहां पे थोड़ी सी तानाशाही हमें देखने को मिली। तो अब सबने बोला कि भाई चेंज होना चाहिए, कहते हैं बिल्कुल चेंज होगा। तो अब इनको मतलब ये अब छोड़ रहे हैं पोजीशन और he will step down after almost 4 decades of power. And कौन आ रहा है पोजीशन में, मैं आपको बताना चाहूंगा, हुन मानेत आ रहा है पोजीशन में, हुन मानेत। लेकिन हुन मानेत कौन है? हुन मानेत इनका बेटा है, इनका सन है, तो बात तो वही हो गई। तो हुन मानेत जो है वो, अ, कंबोडियन मिलिट्री के जनरल हैं, he is going to be there, so his eldest son is going to be coming to the power. तो अगेन प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हो रही है ना, बट एनीवेज आपको पता होना चाहिए हुन मानेत या फिर हुन सेन जो हैं ये कंबोडियन लीडर्स हैं। अ, आपको मैं ये पूछना चाह रहा हूं, जैसे हम कंबोडिया की बात करते हैं, आपको बस ये बताना है कौन सी कंट्रीज हैं जो शेयर करती हैं बॉर्डर विद कंबोडिया। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, कौन सी कंट्रीज हैं जो कंबोडिया के साथ बॉर्डर को शेयर करती हैं, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। Very easy, very to the point kind of question दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट एवर आधार सेंटर जो इंडियन आर्मी में थ्रू आर्मी पोस्टल सर्विसेज की हम जो बात करते हैं, जो ऑफकोर्स डिपार्टमेंट पोस्ट का एक इनिशिएटिव है, उसको ओपन किया गया न्यू दिल्ली में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो आपको बस ये याद रखना है कि first ever Aadhaar centre in the Indian army जो है उसको ओपन कहां पे किया गया है बेटे? न्यू दिल्ली में ओपन किया गया है। आधार सेंटर बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं कि आधार बनवाना है, मोस्टली तो सबके आधार बने हुए होंगे, लेकिन आधार में कोई अपडेशन करवानी है उसको लेकर काफी चैलेंजेस होते हैं जो यहां पर उनको फेस नहीं करने पड़ेंगे। सो ये आधार सेंटर जो है इन इंडियन आर्मी ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो लोकेशन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेगा।
अच्छा, बेंगलुरु बहुत ज्यादा न्यूज में है, नहीं बारिश की वजह से नहीं। It is the first Indian city to become part of World City Cultural Forum. जी हाँ, डब्ल्यूसीसीएफ जो है एक ग्लोबल नेटवर्क ऑफ सिटीज है जो रिसर्च और इंटेलिजेंस को शेयर करते हैं, उसके पार्ट बन चुकी है बेंगलुरु। मतलब currently we have around 40 cities जो कि अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स की हैं। बेंगलुरु भी उसका पार्ट बन चुका है। एंड इंपॉर्टेंट ये, it is the first from India, Bharat से पहला शहर है जो इस प्रेस्टीजियस, uh, ग्रुप का पार्ट बन चुका है, and that is of course Bengaluru. Very much important this. समझ में आया कि नहीं आया? तो मतलब हमें एटलीस्ट इन चीजों का अंदेशा हो, आइडिया हो, उससे पूर्णतः प्रॉपर जो क्लैरिटी है, प्रॉपर जो अंडरस्टैंडिंग है वो आपको मिलेगी। And I am very much sure कि एक बार वो अंडरस्टैंडिंग मिल जाए तो आपको ठीक ठाक क्लैरिटी मिल जाती है, because exam में ये सब चीजें आती हैं। आदित्य समंत बहुत न्यूज में है, क्यों? Because he is the 83rd grand master. आपको शायद पता होगा जो चेस की फेडरेशन है इंटरनेशनल एफ आई डी ई, उसके अंदर आपको 2500 की रेटिंग अटेन करनी होती है। The moment you attain 2500 की rating you become a grand master. तो ये 83rd grand master बन चुके हैं। भारत के अंदर अब 83 ग्रैंड मास्टर हो चुके हैं। अभी कल की बातें हैं, अगस्त में I still remember हमारे पास 75 ग्रैंड मास्टर थे, आज़ादी का अमृत महोत्सव जब हम मना रहे थे। और, अ, आप ये ध्यान रखें कि मतलब आज हम लोग क्या देख रहे हैं, we have got 83 grand master. तो एक अच्छे रेट के ऊपर जो ग्रैंड मास्टर है वो बढ़ रहे हैं हमारे देश में। तो क्वेश्चन ये आता है कि आदित्य समंत कौन से स्पोर्ट्स के साथ एसोसिएट करते हैं, तो आपको उस सेंस में इसका आंसर आना चाहिए। That's why I am basically asking this question. तो देखो क्वेश्चन जिस भी प्रकार का हो, that's a different thing, but आपको एक चीज का खास ध्यान देना है कि कैसे हम लोग उसको आंसर दे रहे हैं, कैसे हम लोग उसको अंडरस्टैंडिंग में ला रहे हैं, that is going to be of immense importance. ये आप ध्यान दीजिए। मुंबई में एक बाइकुला रेलवे स्टेशन है, ठीक है, महाराष्ट्र मुंबई ऑफ कोर्स। तो it has received UNESCO Asia Pacific Cultural Heritage Award. ये बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है, भायखला बोलते हैं, बाइकुला। ये तो बाइकुला जो स्टेशन है इसको क्या मिला है? Asia Pacific Cultural Heritage Award. तो आप इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट अवार्ड मत समझ लेना, वो अलग होता है, ये अलग है। And of course this is very much prestigious award once again. So ये हमें ध्यान में रखना है कि ये किसको मिला है, ये अवार्ड जो है ये बाइकुला को मिला है, जो कि कहां पर है, मुंबई में लोकेटेड है। So yes, this is one thing which we have to be understand. तो कोशिश ये करें आप कि मतलब जो भी मैं पॉइंट्स आपको बता रहा हूं, you are able to understand them precisely. So Asia Pacific Culture Heritage Award जो है वो बाइकुला को मिला, ये हमें पता होना चाहिए। क्लियर है जी इतना? अब कोऑपरेटिव सोसाइटीज बहुत न्यूज में रहती है क्योंकि कोऑपरेटिव की मिनिस्ट्री भी गवर्नमेंट ने अलग बना दी है। तो आप ये याद रखें कि नेशनल लेवल कमेटी बनाई गई 2022 में under Shri Suresh Prabhakar Prabhu. Very important this was. तो यहाँ पे और भी बहुत सारे एक्सपर्ट्स थे, सब लोग थे। तो यहाँ पे ये जो मिनिस्ट्री बनाई गई, it was to formulate new national cooperation policy. कहते हैं ना, सहकार से समृद्धि तक हमें पहुंचना है। तो नेशनल लेवल कमेटी जो है वो एनालाइज करेगी सभी फीडबैक्स को, उसके बाद ही नई पॉलिसी प्रॉपर तरीके से बाहर आएगी। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ी हुई जो एक कमेटी है वो किसके अंडर हमने देखा उसको, it was under Shri Suresh Prabhu. Very important. तो कमेटी को जो, जो भी चेयर करते हो आपको पता होना चाहिए। एक छोटा सा सवाल है आपके लिए, cooperative societies as a subject अगर हम देखें शेड्यूल सेवन में तो किसके अंडर आते हैं? Centre list, state list, concurrent list या फिर रेसिडुअरी लिस्ट। तो किसके अंडर आएगी कोऑपरेटिव सोसाइटी? ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। Very basic question this is, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखें। क्लियर है? आगे बढ़े। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं नूर शेखावत की। Noor Shekhawat has become the first transgender person in Rajasthan to be issued a birth certificate. Basically देखिए, नूर शेखावत जब भी बॉर्न हुए तो इनको मेल ही डेजिग्नेट किया गया था, लेकिन अब इन्होंने नया जो बर्थ सर्टिफिकेट बनवाया है वो ट्रांसजेंडर का बर्थ सर्टिफिकेट बनवा लिया है। तो पहली बार राजस्थान में हमने देखा किसी भी पर्सन को एक ट्रांसजेंडर सर्टिफिकेट जो है वो दिया गया है सरकार के द्वारा। Definitely this is very much important. तो ये नाम आप याद रखिएगा, पर्सन इन न्यूज की केस में ये आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है ऑफकोर्स। अब मैं बात करना चाहूंगा रशिया की, लेकिन यहाँ पे रशिया यूक्रेन वॉर के कंटेक्स्ट में बात नहीं मैं करना चाह रहा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपके समक्ष रखना चाह रहा हूं, इसको आप ध्यान से देखिएगा। Very much important this is. I want to talk about Batagaika. ना बटागायका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो जगह है, ठंडा एरिया है बटागायका, बट क्यों इंपॉर्टेंट है ये मैं आपको बताऊंगा। फार ईस्ट ऑफ रशिया में आपको मिलता है बटागायका। ये कुछ इस तरह का आपको डिप्रेशन देखने को मिलता है, यानी सीधा ये क्या दिख रहा है आपको, फिर से आप देखें, ये एक तरह का आपको क्रेटर देखने को मिल रहा है, गड्ढा बहुत बड़ा देखने को मिल रहा है। इसको बोलते हैं Batagaika crater. It's a world's largest permafrost crater जो कि बहुत स्पीड से बढ़ रहा है। पहले बात तो याद रखो, परमाफ्रॉस्ट है क्या? कोई भी ग्राउंड जो कंप्लीटली फ्रोजन हो या फिर वो मतलब बहुत ठंडा हो at at least two years straight. इस तरह से आप देखते हो, ये ये कंपोनेंट देखो जरा, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, सॉइल, रॉक, सैंड सब कुछ आइस के साथ जुड़ी हुई है, जमी हुई है एक तरह से वो सॉइल, उसको परमाफ्रॉस्ट बोलते हैं। तो आप देखोगे जैसे नॉर्थ पोल साउथ पोल के पास देखते हो या हायर ऑल्टीट्यूड पे आपको परमाफ्रॉस्ट देखने को मिलती है। तो यहां पर भी ये जो क्रेटर है बेसिकली ये परमाफ्रॉस्ट का ही क्रेटर है।
लेकिन क्योंकि हम ग्लोबल वार्मिंग की बात कर रहे हैं तो हम लोग क्या देख रहे हैं, परमाफ्रॉस्ट जो है वो एक तरह से मेल्ट कर रहा है और ये क्रेटर बहुत अलार्मिंग स्पीड से क्या कर रहा है, इनहेंस हो रहा है, बड़ा हो रहा है। ये सबसे बड़ा इसका इशू है, याद रखिएगा। तो मतलब we have to understand this thing. तो बटगा क्रेटर देखो 1999 में कुछ ऐसा था, उसके बाद आप देखो जैसे 2005 में कुछ ऐसा हुआ, 2013 में कुछ ऐसा हो गया। तो इस क्रेटर को गेटवे टू द अंडरवर्ल्ड भी बोलते हैं, ठीक है। सो अबाउट 1 किलोमीटर लॉन्ग है, जब ये 1960s में हमने देखा अब तो और बड़ा हो रहा है। तो this is one very important aspect, ये आप ध्यान में रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट this is. तो आपको ये जितने भी मतलब मैं पॉइंट्स बता रहा हूं अंडरस्टैंड भी करना है, इनको देखना भी है, एंड ये मतलब पूरा जो पॉइंट है इसको आप अंडरस्टैंड करिएगा, गेटिंग it. अब मैं निधि बुले और रितिका बुले की बात करना चाहूंगा, बहुत न्यूज में है क्योंकि ये दोनों बहनें हैं basically, and they are now entering BCCI umpiring panel. देखिए बीसीसीआई के एम्पायरिंग पैनल में ऐसी बात नहीं कि विमेंस नहीं है, जैसे वृंदा राठी, ये एन जननी और वी गायत्री जो है, they made history by becoming first ever women umpires to officiate Ranji Trophy, अभी रिसेंटली हुआ था। बट एनीवेज वी कृतिका, अंकिता गुहा और ये निधि बुले, रितिका बुले जो है ये अभी पास कर गए हैं, वो जो बीसीसीआई टेस्ट लेता है, and they have entered into the BCCI umpiring panel. तो इनकी न्यूज तो है, लेकिन मैं आपको इनडायरेक्टली बताना चाह रहा था अबाउट वृंदा राठी एंड जननी और गायत्री के बारे में, जिन्होंने मतलब जो पहली महिलाएं बनी जिन्होंने रणजी ट्रॉफी को ऑफिशिएट किया एज अ एम्पायर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा, मतलब इसको हम एक तरह से कनेक्ट करते हैं, वेरी मच इंपॉर्टेंट this is. तो I hope मतलब चीजें आप कनेक्ट कर पा रहे हो, चीजें सोच पा रहे हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो यही आज बेसिकली इंपॉर्टेंट है। और आज शाम को 7 बजे जरूर जुड़िएगा मेरे साथ इस मैराथन में, जो इकोनॉमी के सारे कंसेप्ट्स आपको क्लियर करवा देगी। और, अ, मैं सारे पीडीएफ्स यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर ही देता हूँ, तो उसकी तो कोई फाइट है ही नहीं। तो हर रोज ना सिर्फ सुबह 6 बजे ये वाला सेशन आप देखते हो, बल्कि 12 बजे मैं लाइव भी आता हूँ यहाँ पर, बहुत शानदार एक सेशन लाके। आज मैं एसए का एक सेशन लाऊंगा 12 बजे, और 7 बजे तो मेरी मैराथन है ही है। चलो आज जैसे कल ज्योग्राफी की थी, आज इकोनॉमी की है, तो पूरा फायदा लें इसका। और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, you can use the code जोश, जोश कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जहां पे आपको CDS CAPF AFCAT की सब्सक्रिप्शन मिल रही है। So I am sure you all want to take that. Few days का ही ये ऑफर होता है, you can take full advantage of this session. मैं फिर से बता देना चाहता हूं, यहाँ पे पिंड कमेंट देख लेना एक बार, पिंड कमेंट में लिंक होगा, look, uh, watch for that link, और उसको क्लिक करके रिमाइंडर सेट कर लेना आज के 7 बजे वाले शानदार सेशन के लिए जो कि इकोनॉमी का होगा। That's very much it for now. Have a great great day everyone. तो मैंने दो क्वेश्चंस पूछे, उसका आंसर जरूर दें, आपका नाम प्रोजेक्ट किया जाएगा अगले सेशन में, जैसे कि मैं हमेशा करता ही हूं। Thank you so very much, have a great day. जय हिंद, जय भारत।